सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और कुछ मीठा ना बनाया जाए, ऐसे तो हो ही नहीं सकता है। आज मैं बनाने जा रही हूँ खजूर के लड्डू। Hello friends, welcome to my channel kitchen Khurana with love Shuv. तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और एक प्यारा सा लाइक भी दे दीजिए। तो चलिए मैं बनाती हूँ अंजीर के लड्डू। उसके लिए हमें जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसको मैं आपको शो कर देती हूँ। ये सारे इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पे ले लिए हैं और बढ़ते हैं सबसे पहले खजूर। इसमें हाईली न्यूट्रिशंस वैल्यू होती है और ये नेचुरल शुगर का सोर्स है। उसके बाद मेरे पास है अंजीर, ये भी काफ़ी न्यूट्रिशंस वैल्यू रखती है और हमारी सेहत के लिए काफ़ी अच्छी है। उसके बाद मैंने लिए हैं पॉपी सीड, खसखस, ये जो हमारी स्किन और बालों के लिए अच्छे होते हैं। उसके बाद है मेरे पास मेलन सीड, इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं। उसके बाद है पम्पकिन सीड, विटामिन्स और मिनरल्स से भरपूर होती है। मेलन सीड है हमारे पास, इसमें भी ओमेगा थ्री और फैटी एसिड्स होते हैं। उसके बाद है वॉलनट, जो कि हमारे ब्रेन और हार्ट के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। आमंड्स फाइबर, प्रोटीन और विटामिन ई इसमें होता है। कैश्यू, इसमें भी फाइबर प्रोटीन होता है और ये हमारे ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। रेजिन्स डाइजेशन और हमारे स्टमक के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। और सबसे बाद में है सेसमे सीड तिल, जो कि सफ़ेद वाले मैंने लिए हैं। कैल्शियम होता है इसमें और हमारी बोन्स के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने एक पैन ले लिया है। सबसे पहले हम खसखस को करेंगे। इसको हमने ड्राई रोस्ट करना है। जब अच्छी सी खुशबू आ जाएगी तो हम इसको निकाल लेंगे और ठंडा करने के लिए रख देंगे। देखिए हल्का गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गया है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको, ये जल्दी से ही हो जाएगा। पर यह ध्यान रखना है आपने इसको लो फ्लेम पे ही करना है, गैस की फ्लेम ज़्यादा हाई पे नहीं होनी चाहिए। अभी ले रही हूँ तिल, सफ़ेद वाले लिए हैं हमने। इसको भी हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेते हैं ताकि इसमें कोई भी मॉइस्चराइज हो तो वो सारा ख़त्म हो जाएगा और इनकी शेल्फ लाइफ इंक्रीज़ हो जाती है। तो चलिए ये भी हो गए हैं, इसको भी प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं और ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अभी लिए हैं मैंने मेलन के सीड। सीड हम सारे इकट्ठे ही डाल देते हैं, पम्पकिन के हैं, मेलन के हैं, वाटरमेलन के हैं। तो ये सारे सीड इसमें आ जाएंगे और इनको हल्का सा हम रोस्ट कर लेंगे। जब अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो हम इनको निकाल लेंगे।
ड्राई रोस्ट हो चुके हैं तो अभी इनको भी ट्रांसफ़र कर लेते हैं प्लेट में। वापस से पैन ले लिया है मैंने। अभी इसमें ऐड करेंगे देसी घी, एक चम्मच देसी घी का लिया है मैंने। और अभी हमारे ड्राई फ्रूट जाएंगे। इसमें सबसे पहले बादाम एक कटोरी लिए हैं मैंने। इसको अच्छे से घी में हमने रोस्ट कर लेना है, क्योंकि बादाम को थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए सबसे पहले बादाम डाले हैं। इसके बाद जाएंगे काजू, ये भी एक कटोरी के आसपास ही है मेरे। इसको भी अच्छे से हिला के इसके बाद जाएंगे हमारे अखरोट। अखरोट की गिरी ली है मैंने, अच्छे से चला देते हैं। इससे इसका टेस्ट काफ़ी इन्हांस हो जाएगा और एक क्रिस्पी सा क्रंच आएगा आपको। उसके बाद हम डाल रहे हैं किशमिश, ये भी एक कटोरी ली है मैंने। आप मेजरमेंट अपने हिसाब से जितना आप बनाना चाहते हो कोई भी मेजरमेंट ले सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ड्राई फ्रूट हमारे हो चुके हैं, तो इसको भी एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो अभी हम खजूर को करेंगे। खजूर को मैंने, मैंने 800 ग्राम खजूर ली है और उनके सारे सीड्स निकाल लिए हैं और अच्छे से धो करके ले लिया है। अब इसको हम मिक्सर जार में डाल देंगे और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। ये बिल्कुल फाइन अगर पेस्ट नहीं होता तो कोई दिक्कत नहीं है। वापस से पैन ले लेती हूँ, एक चम्मच घी डाल के, और ये खजूर का पेस्ट हम इसमें अच्छे से चला देंगे, क्योंकि इसमें हम किसी तरह की एक्स्ट्रा चीनी नहीं डाल रहे हैं मिठास के लिए। ये खजूर ही इसको मीठापन देगी। और उसके बाद जो हमने अंजीर ली थी, इसको मैंने भिगो करके ले लिया था, क्योंकि इसमें भी काफ़ी मिठास होती है। भिगोने से क्या होगा, एक तो इसकी जो एक्स्ट्रा मिठास है वो सारी निकल जाएगी और ये थोड़ी फूल भी जाएगी। तो इसको भी मिक्सर जार में चला देते हैं अच्छे से। पेस्ट इसका तैयार हो गया है, तो इसको भी ऐड कर देंगे हम। इसकी क्वांटिटी जो मैंने ली है वो तकरीबन 200 ग्राम है।
अभी हम अपने ड्राई फ्रूट लेंगे और इसको पल्स मोड पे हम पीस लेंगे। बिल्कुल फाइन पाउडर हमने तैयार नहीं करना है, ताकि जब हम लड्डू खाएं तो उसका ड्राई फ्रूट का एक क्रंच आए इसमें। तो इसको पल्स मोड पे ही करना है। ये देखिए, बिल्कुल फाइन पाउडर मैंने तैयार नहीं किया है। तो इधर हमारी खजूर भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अभी हम अपना ड्राई फ्रूट इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। बाइंडिंग का काम ये खजूर करेगी। उसके बाद हमारे सीड्स जो ले लिए थे हमने ड्राई रोस्ट करके, उसको भी मिक्स कर देंगे। ऊपर से जाएंगे तिल, ये बड़े दो चम्मच लिए हैं मैंने। खसखस, ये भी मैंने डेढ़ से दो चम्मच लिए हैं। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे आगे हैं। सबको अच्छे से हमने चला के मिक्स कर देना है ताकि सारे फ्लेवर अच्छे से मिक्सअप हो जाएं। तो ये देखिए, ये हमारा लड्डू का बेस बनके तैयार हो चुका है। ये खजूर की मिठास इसके लिए सफिशेंट होगी। इसको हम थोड़ी देर के लिए ठंडा कर देंगे और ठंडा करने के बाद हम इसके लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। तो अभी इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो हम इसके लड्डू तैयार करेंगे। खजूर बाइंडिंग के लिए बड़ी ही अच्छी होती है, तो लड्डू आपके झट से ही बनके तैयार हो जाएंगे। हाथों को थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेना है आपने और थोड़ा सा बॉल साइज लेना है और लड्डू की शेप में तैयार कर लेना है। ये देखिए, एक मिनट से भी कम टाइम में हमारा लड्डू बनके तैयार हो गया है। ऐसे ही हमने सारे लड्डू बना के तैयार कर लेने हैं। तो दोस्तों, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप भी अपने घर पे बनाइए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching my channel. Have a great day.